अगर आपके फल वाले पौधों में, सब्जियों वाले पौधों में फल नहीं आ रहे हैं या फूल आकर गिर जा रहे हैं तो आज मैं आपको एक ऐसे खास फर्टिलाइज़र के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसको देने के बाद आपके पौधों में फूल भी आएंगे, साथ में उनसे ढेर सारे फल भी बनेंगे और फलों का साइज बड़ा भी होगा। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ बोन मील फर्टिलाइजर के बारे में। इस वीडियो में हम बात करेंगे बोन मील फर्टिलाइजर क्या होता है, इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है, बोन मील फर्टिलाइजर के फ़ायदे क्या हैं, बोन मील फर्टिलाइजर को गमले की मिट्टी में कैसे मिलाएं, साथ में बोन मील फर्टिलाइजर आपको कहां से खरीदने को मिलेगा। तो आज का ये वीडियो पूरा देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं terrace and gardening YouTube channel. यदि आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये मेरे सामने नींबू का जो है पौधा लगा हुआ है और इस नींबू के पौधे को मैंने लगभग दो साल पहले लगाया था। दो साल पहले नींबू का पौधा लगाने के बाद मैंने इसमें अलग-अलग तरह के फर्टिलाइज़र दिए और सबसे अच्छा जो फर्टिलाइज़र मैंने इसमें इस्तेमाल किया वह है बोन मील। अब बोन मील के बारे में पूरी जो है जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा। तो शुरुआत करते हैं कि आखिर ये बोन मील होता क्या है। तो जैसे कि इसके नाम से ही पता चलता है, बोन मतलब हड्डियां। तो यह एक हड्डियों से बना फर्टिलाइज़र है जिसे हड्डियों से बनाया जाता है। तो यह Steamed बोन मील है। तो इसमें सारी हड्डियों को स्टीम करके फिर उनका पाउडर बना लिया जाता है और जिसके बाद फाइनल प्रोडक्ट इस तरह का आपको देखने को मिलेगा। अब आप जान गए हैं कि बोन मील फर्टिलाइजर क्या होता है। इसके बाद बात करते हैं कि आखिर इसमें क्या होता है जो हमारे पौधों के लिए ज़रूरी है। तो बोन मील में कैल्शियम और फास्फोरस काफ़ी अच्छी मात्रा में होता है और जैसे कि फास्फोरस के बारे में आपने सुना होगा, तीन जो मेन न्यूट्रिएंट हैं एनपीके, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, तो उसमें से जो फास्फोरस है वो बोन मील में काफ़ी ज़्यादा होता है। और अगर हम इसके एनपीके वैल्यू की बात करें बोन मील की, तो वह होता है three ratio fifteen ratio zero, मतलब तीन परसेंट नाइट्रोजन, पंद्रह परसेंट इसमें होता है फास्फोरस और पोटेशियम इसमें जीरो परसेंट होता है। तो सबसे ज़्यादा फास्फोरस है जिसकी ज़रूरत हमारे पौधे को होती है। अब क्या फ़ायदे होते हैं फास्फोरस के, उन्हें समझ लेते हैं। तो फास्फोरस क्या करता है, सबसे पहले तो फास्फोरस हमारे गमले में लगे हुए पौधे की जड़ों को मजबूत बनाता है। इसके अलावा इसमें नाइट्रोजन होता है जो कि पौधे में ग्रीनरी बढ़ाता है, पौधे की पत्तियों को हरा बनाता है। फास्फोरस का दूसरा एक काम होता है पौधे में फूड डेवलप करना या फिर इस तरह से जो है फल बनाना और फल को बनने में हेल्प करना। साथ में फास्फोरस के अलावा इसमें कैल्शियम भी होता है। कैल्शियम क्लोरोफिल में जो सेल वॉल होती है हमारी, उसको बनाने में मदद करता है पौधे की पत्ती की। साथ में यह ब्लूसम एंड रॉड, जिससे ये जो फल हैं या टमाटर आपने देखा होगा नीचे से खराब होने लगता है, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। तो इस तरह से बोन मील में अलग-अलग तरह के न्यूट्रिशन होते हैं जो हमारे पौधे के लिए कई तरह से फायदेमंद होते हैं। अब बात करें कि बोन मील का इस्तेमाल गार्डन में लगे हुए पौधों में कैसे करना है। तो देखिए, बोन मील का इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है। सबसे पहले क्या करते हैं, इस पैकेट को खोल लेते हैं। तो इस पैकेट को यहाँ से हम ओपन कर लेंगे। कुछ इस तरीके से आपको बोन मील मिलेगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये देखिए, ये बोन मील है। अब हमें करना क्या है, तो सबसे पहले इस जो ग्रो बैग है, ग्रो बैग में आपको क्या करना है, इसकी मिट्टी को थोड़ा सा आपको ढीला करना है या कहें कि लूज करना है, तो इसे कहते हैं गुड़ाई करना। तो हल्की सी यहाँ पर गुड़ाई कर दीजिए। किस तरह से करेंगे, इस तरह से। देखिए रूट ऊपर ही है पौधे की, तो बहुत ज़्यादा डैमेज ना हो रूट, इस तरह से आपको गुड़ाई कर देनी है। और इसके बाद आपको इस मिट्टी में लगभग दो मुट्ठी बोन मील मिलाना है। अब बोन मील कैसे मिलाना है, तो आप ये देख सकते हैं, एक मुट्ठी बोन मील लिया, स्टेम से थोड़ा दूर इस तरीके से हमने दो मुट्ठी बोन मील मिला दिया। मिलाने के बाद आप क्या करिए, इसी मिट्टी को इस तरह से इस बोन मील में मिक्स कर दीजिए। बोन मील मिट्टी के अंदर ही होना चाहिए, ऊपर आपको नहीं छोड़ना है। तो इस तरह से बोन मील मिला देंगे। और इसे आप लगभग अगर fruit प्लांट की बात करें तो महीने में एक बार आप इस तरह से दो दो मुट्ठी बोन मील मिला सकते हैं, या फिर जब आप पौधा लगाने के लिए मिट्टी तैयार करें तो उस समय आप इस मिट्टी में बोन मील मिला दें तो आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बोन मील मिलाने के बाद आपको दे देना है पानी। तो देखिए इस तरह से मैं इस वाटरिंग कैन की मदद से पानी दे दे रहा हूं। और इसके बाद अब क्या होगा, बोन मील जो है मिट्टी में मिलेगा। बोन मील के पोषक तत्व इस मिट्टी में मिलेंगे, नाइट्रोजन, फास्फोरस, कैल्शियम। और यह फास्फोरस फिर क्या होगा, हमारे जो पौधे में फल लगेंगे उनका साइज भी बढ़ाएगा और फूल से फल बनने में भी हेल्प करेगा। तो इस तरह से आप बोन मील फर्टिलाइजर का इस्तेमाल अपने गार्डन में लगे हुए पौधों में कर सकते हैं और उनमें ढेर सारे फिर फल आने लगेंगे। बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। अगर आपने ट्राई नहीं किया है तो ज़रूर ट्राई करें। यह जो बोन मील जो फर्टिलाइजर है आपको मिलेगा वेबसाइट ऑर्गेनिक बाजार डॉट नेट पर। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है, वहां पर जाकर आप इसे खरीद सकते हैं और इसे आप सभी तरह के पौधों में इस्तेमाल कर सकते हैं। फल वाले पौधे, सब्जियों वाले पौधे और यहाँ तक कि फूलों वाले पौधों में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बोन मील फर्टिलाइजर के बारे में जो आज का ये वीडियो था वो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बोन मील के बारे में अगर आपके कोई भी डाउट हैं तो उन्हें आप कमेंट सेक्शन में लिखें, मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।